Hello friends, myself Nadeem, team chemistry. आज हम लोग स्टार्ट करेंगे GURUNEETi NEET 2023 का ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का थर्ड पार्ट, जिसको सेवन पार्ट में वैसे डिवाइड किया गया है। और थर्ड पार्ट में, यूनिट थर्ड में क्या है, हाइड्रोकार्बन। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन के according, which of the following organic compound has same hybridization as its combustion product CO2। तो CO2 का हाइब्रिडाइजेशन कितना आता है, CO2 का हाइब्रिडाइजेशन कितना आ जाएगा, sp। अब हमें ये देखना है कि इनमें जो गिवन कंपाउंड है उसका हाइब्रिडाइजेशन sp किसका आ रहा है। देखो ईथेन, ईथेन का अगर स्ट्रक्चर बनाओगे आप तो ईथेन में चार सिग्मा बॉन्ड है, तो सभी का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, sp3 हो गया। इथाइन में, इथाइन जैसे ये हो गया इथाइन, दो सिग्मा बॉन्ड है अराउंड, और दो सिग्मा बॉन्ड पर क्या आता है, sp आता है, इसका भी क्या होगा, sp। Ethene अगर कर लिया जाए तो थोड़ा और H, तो हर कार्बन के अराउंड थ्री सिग्मा बॉन्ड है, sp2, ये भी क्या हो गया, sp2। ऐसे आप कर सकते हैं। तो आंसर कौन सा हमारा हो जाएगा, इथाइन। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। Which of the following alkane can not be made in good yield by Wurtz reaction? तो आप जानते हो वुर्ट्ज़ रिएक्शन में एल्किल हैलाइड लेते हैं और एल्किल हैलाइड पर क्या करते हैं, सोडियम ईथर का रिएक्शन कराते हैं, तो डबल देता है, टू एन प्रोडक्ट। और जो एल्केन होना चाहिए वो कैसा होता है, सिमेट्रिकल ना, इवन नंबर ऑफ कार्बन का आना चाहिए। अब इसमें देख लो, ब्यूटेन में फोर कार्बन है, सिमेट्रिकल हो जाएगा। हेक्सेन में, हेक्सेन ये भी हो जाएगा सिमेट्रिकल। टू थ्री डाईमिथाइल ब्यूटेन ये भी सिमेट्रिकल है। हेप्टेन नहीं है, हेप्टेन में क्या है, ऑड नंबर, ऑड नंबर है, तो ये सिमेट्रिकल नेचर का नहीं है, तो बना सकते हैं। लेकिन देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, गुड यील्ड। गुड यील्ड के साथ वुड रिएक्शन से बनाया नहीं जा सकता। गुड यील्ड के साथ कौन देता है, सिमेट्रिकल एल्केन। तो आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा, first. Next, Sodium propanoate NaOH heat N minus one ना, N minus one product of alkane, N minus one product क्या दिया है, एल्केन का। तो इसको और क्या बोल सकते हैं हम, degradation process, degrade, degradation process, ठीक है। जो वुड्स रिएक्शन था उसमें क्या होता है, कार्बन की लेंथनिंग हो जाती है, कार्बन चेन पहले से बढ़ जाती है, और इसमें जैसा दिख रहा है कि पहले से कार्बन चेन क्या हो गई है, घट गई है। देखिए कार्बन पहले थ्री था, अब कितना है, टू है, पहले से तो कम हो गया। और ये किसमें होता है, सोडा लाइम रिएक्शन में। सोडा लाइम, सोडा लाइम में क्या डालते हैं, NaOH plus CaO। अब हमें देखना है, देखो वहीं पे पूछा हुआ है कि ये क्या है, तो यहां पर आप क्या डाल सकते हो, CaO, soda lime reaction, name reaction हो गया। Next, the decreasing order of boiling point. देखिए boiling point directly proportional to कह सकते हैं पहले मोलर मास, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू कह सकते हैं branching in same molar mass. अब आप चेक करते हैं पहले मोलर मास, हेप्टेन सेवन कार्बन हो गया, ब्यूटेन फोर कार्बन हो गया, two methyl propane four carbon हो गया, two methyl butane five carbon, hexane six carbon. तो सबसे ज्यादा तो ए आएगा, फिर उसके बाद ई आएगा। ए के बाद ई कहां पर है, ए के बाद ई यहां पर है, ए के बाद ई यहां पर है, उसके बाद सी आना चाहिए, सी आ गया यहाँ। तो ए ई सी खैर आ ही रहा है आंसर ये वाला ए ई सी। अब इसमें हमें देखना है कि इन दोनों का देखा जाएगा तो बी का डी से ज्यादा होगा। देखो दोनों में ब्यूटेन में स्ट्रेट चेन है और टू मिथाइल प्रोपेन में क्या हो गई, ब्रांचिंग हो गई। तो ब्रांचिंग से बॉइलिंग पॉइंट क्यों घटता है, because surface area क्या होता है, डिक्रीज कर जाता है। तो van der Waals force of attraction increase decrease करेगा, बॉइलिंग पॉइंट भी डिक्रीज करेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, the incorrect method for the synthesis of alkane, alkene sorry alkene is alkyl halide in aqua. चलो भाई एल्किल हैलाइड को ले लिया। अब इस पर अगर आप एक्वस KOH डालोगे, एक्वस के तो सब्स्टिट्यूशन दे देगा, तो ये एल्कीन तो दिया नहीं, एल्कोहल बना दिया। खैर आंसर तो ये बन ही गया हमारा। विसिनल डाई हैलाइड पर जिंक डालते हैं, विसिनल डाई हैलाइड पर जब जिंक के साथ हीट करते हैं तो क्या बनता है, एल्कीन ही बनता है, प्लस क्या बनता है, जेड एन एक्स टू बन जाता है, ये तो सही है। एल्काइन का सोडियम लिक्विड अमोनिया, एल्काइन पर जब सोडियम लिक्विड अमोनिया का रिएक्शन कराते हैं, सोडियम इन लिक्विड अमोनिया, तो क्या बनाता है, एंटी एडिशन देता है, एंटी एडिशन। तो ये भी एल्कीन बना देगा। खैर heating alkyl halide with alcoholic KOH, alkyl halide कोई है उसको एल्कोहलिक KOH, एल्कोहलिक KOH क्या होता है, एल्कोहलिक KOH ये क्या होता है, बेस, तो क्या दे देगा, elimination, elimination product, elimination product बनाएगा तो एल्कीन बना सकता। तो ये सब बाकी तो एल्कीन दे रहे हैं, लेकिन ये वाला क्या दे रहा है, सब्सटीट्यूशन प्रोडक्ट, और सब्सटीट्यूशन प्रोडक्ट बनाकर तो एल्कीन तो हमें नहीं मिलने वाला है, एल्कोहल मिलेगा। Next, identify Z in the sequence of the reaction. देखो ये एच बी आर पेरोक्साइड है, और एच बी आर पेरोक्साइड अगर हो गया तो क्या हो गया, एंटी मार्कोनी, एंटी मार्कोनी लगा सकते हो एक बार, हैं। अब चलो देखते हैं एंटी मार्कोनी से। अनसिमेट्रिकल एल्कीन होना चाहिए, अनसिमेट्रिकल भी खैर है। ये हो जाएगा C H two B R, one degree भी हमारा है। अब उसके बाद डाल रखा है C two H five O N A, strong nucleophile है, वन डिग्री भी है, तो किसको सपोर्ट करेगा, एस एन टू को सपोर्ट करेगा। और एस एन टू अगर हुआ तो क्या बन जाएगा, C H three C H two का थ्राइस, और इधर क्या आकर जुड़ जाना है, O C two H five, ether बन जाएगा। ऐसा कहीं है, ये बन गया हमारा फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। तो पहला क्या था, free radical, H B R peroxide क्या देता है, free radical mechanism, free radical addition हो गया, ठीक है। और दूसरा वाला क्या है, S N two reaction, substitution reaction. Next देखते हैं, the reaction of this with H B R. इसको ओपन कर लो, C H double bond C H bond C H three H B R ना, अटैक करा देते हैं इस पर। तो इसमें क्या बनेगा, एच बी आर के साथ कार्बोकेटाइन मैग्नीशियम के थ्रू जाता है, तो कार्बोकेटाइन ज्यादा सही कहाँ होगा बनाना, यहाँ पर।
ना, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड हो गया। अब बी आर आकर यहाँ पे अटैक कर देगा, तो इसका ऐसा कहाँ पे प्रोडक्ट दिख रहा है, सेकंड में दिख रहा है ये वाला, ठीक है, इस वाले पर आ जाएगा। Okay, next, in the reaction of HCl an alkene react in accordance with the Markovnikov rule to give product 1 chloro 1 methyl cyclohexane. 1 chloro 1 methyl cyclohexane. चलो भाई, ये मिथाइल हो गया, ये क्लोरो, ये हमें बनाना है और मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग भी बनाना है, मार्कोनिकॉफ रूल। अब देखो पहला वाला मार्कोनिकॉफ यहां पर आकर जुड़ेगा बी आर, ये तो सही है। इसमें यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं, तो यहीं पे आकर जुड़ेगा बी आर ना। और इसमें, इसमें तो कहीं भी जोड़ दो, यहाँ जोड़ दो, चाहे यहाँ दो, लेकिन हाँ ये है कि one methyl cyclohexane, one chloro one methyl cyclohexane तो वो नहीं देगा मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग, मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग विद मार्कोनिकॉफ, ठीक है। तो कौन सा आ रहा है हमारा, थर्ड आंसर आ रहा है मार्कोनिकॉफ रूल के according. Which of the following compound shall not produce propene by reaction with HBr? Propene, propene में वैसे भी कार्बन कितना चाहिए, तीन। अब देखो इसमें थ्री है, इसमें थ्री है, इसमें भी थ्री है, इसमें तो है ही नहीं थ्री, तो प्रोपीन तो नहीं दे सकता ये। वैसे अगर HBr के साथ इस पर रिएक्शन कराया जाए, C H two double bond C double bond O, तो H तो यहाँ आ जाएगा, Br यहाँ पे आ जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, C H two C O H, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ गया, बी आर। अब देखो ये हो जाएगा टॉटोमेराइजेशन, टॉटोमेराइजेशन हो जाएगा इनॉल टॉटोमेराइजेशन, तो C H three C double bond O, ये प्रोडक्ट हमारा बन जाएगा, ठीक है। तो एल्कीन तो खैर नहीं देने वाला है। अब चाहे इसका एलिमिनेशन करा लीजिए ना, एलिमिनेशन होएगा ही नहीं, तो एल्कीन तो नहीं बनने वाला इससे, बाकी सबसे बन सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं एच एफ के साथ रिएक्शन। अब एच एफ देखिए इस पर तो रिएक्ट करेगा नहीं, बेंजीन एडिशन रिएक्शन नहीं देता है ना, तो एच एफ वैसे तो एच, एच प्लस वाई यहाँ पर है, इस पर भी अटैक कर सकता है, इस पर भी अटैक कर सकता है। जब इस पर अटैक करेगा तो इसकी एरोमेटिसिटी का लॉस हो जाएगा। इससे अच्छा बेहतर है कि वो किस पर अटैक करे, इस वाले पर। और इस पर अटैक किया तो क्या बना, कार्बोकेटायन। एच मान लो यहां आ गया। अब बेंजीन हमारे पास है, तो बेंजीन क्या देता है, electrophilic aromatic substitution reaction, substitution E A S R.
E S R अगर दे दिया तो फाइनली क्या बन जाएगा, इसको लाके यहाँ पे जोड़ दीजिए, ये बन जाएगा हमारा फाइनल। ऐसा कहीं कुछ है, देखो ये बन गया हमारा। तो पहला तो हो गया इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, उसके बाद क्या हो गया electrophilic substitution. Next, an alkene, alkene ozone, चलो ये हो गया हमारा का reductive ozonolysis gives propanone and ethanal. Propanone, propanone तो ये हो गया, और इथेनल क्या दिया है, इथेनल, इथेनल ये हो गया। अब आप जानते हो कि जब इसको ओजोनोलिसिस को वापस जब जोड़ना होता है तो जहां जहां डबल बॉन्ड ओ होता है उसको सामने लाके उन्हीं को जोड़ दो, वो एल्कीन बना देगा जिससे वो बना था। तो इसको हटाओ और एल्कीन जोड़ दो यहाँ, मतलब बना दो ऐसे डबल बॉन्ड। इसका मतलब एल्कीन तो हमारा ये रहा होगा। अब आप चाहे तो ब्रेक करके देखिए, यही बनेगा ओजोनोलिसिस से। अब इसके बाद addition of H C L to alkene A, H C L डाल दो, चलो भाई। तो एच सी एल के साथ क्या देता है, electrophilic addition reaction. Carbocation Markovnikov rule भी लगा सकते हैं। तो कार्बोकेटाइन यहाँ पे बन गया, कार्बोकेटाइन बना दिया यहाँ पे, और सी एल यहाँ पे लाग लगा दिया। अब C L minus, direct Markovnikov से भी ये सॉल्व हो सकता है, मर्जी है आपकी, ये लगा सकते हैं आप। B the major the structure of product B, तो बी हमारा ये आना चाहिए, ये हमारा क्या आ गया बी। अब ऐसा देखो कहाँ पे, फर्स्ट में है ये, फर्स्ट वाले में आ गया हमारा, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं। तो दोस्तों पहला तो पहला था ओजोनोलिसिस, ओजोनोलिसिस किस एल्कीन से बना था उसको जोड़ के पता कर लिया, और उसके बाद क्या करा दिया उसका इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, जिसमें इंटरमीडिएट क्या बनता है, कार्बोकेटाइन, ठीक है। More stable the carbocation, major is the product. The major product of the following chemical reaction is, अब देखो ये एच बी आर के साथ फिर क्या आ गया, परऑक्साइड, तो ये क्या देगा, anti Markovnikov, anti Markovnikov, anti Markovnikov rule के अकॉर्डिंग चलेगा। एंटी मार्कोनी रूल क्या कहता है कि नेगेटिव पार्ट्स उस डबल बॉन्डेड कार्बन एटम के साथ जुड़ेगा जिसके पास हाइड्रोजन क्या हो, ज्यादा हो। अब ज्यादा वाला कहां पर है, यहां पर ज्यादा है, तो बी आर यहां पे जुड़ना चाहिए। अब बी आर देखो कहां पे, ये आंसर आ गया हमारा एंटी मार्कोनिकॉफ, ठीक है।
Single compound of the structure is obtained from the ozonolysis of. अब हमें क्या करना पड़ेगा, ये ब्रेक करना पड़ेगा सबको। तो देखो एक अगर मैं इसको ब्रेक करूं तो यहाँ double bond O double bond O, ये डबल बॉन्ड ओ दोनों मिथाइल के साथ होना चाहिए। तो डबल बॉन्ड ओ एक मिथाइल के साथ तो है, लेकिन इस मिथाइल के साथ डबल बॉन्ड ओ नहीं है, मतलब ये नहीं हो सकता। इसमें देखते हैं, एक तो मिथाइल के साथ आना चाहिए और एक छोड़कर एक यहां पे आना चाहिए। चलो इसका सीक्वेंस निकाल लेते हैं। देखो ये आ गया, ये ये आ गया, ऐसे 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 डबल बॉन्ड, और ये इधर, ये इधर, ये डबल बॉन्ड ओ, एक मिथाइल के साथ, चलो मिथाइल के साथ है, फिर C H two C H two है, फिर मिथाइल है, मिथाइल है, फिर C H two C H two, ये आंसर बन रहा है हमारा। डबल बॉन्ड ओ यहाँ पे भी है, ठीक है। तो ओजोनोलिसिस में क्या करते हैं, अगर सिर्फ ओजोनोलिसिस बोला है तो रिडक्टिव ही कराना है, बाकी तो खैर आपको डाउट नहीं होना चाहिए क्योंकि आपको बना कर दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो reductive ozonolysis according to given question it is reductive ozonolysis. तो अब आप इसको ब्रेक करके देख लीजिए, ऐसे ऐसे इसको ब्रेक करके देख लीजिए। तो जो हमें बनाना है वो किससे आ रहा है, सिर्फ सेकंड से, ठीक है। Next, predict the correct intermediate and product of the following. तो अब आप देखो ये H G S O four Kucherov reaction, तो इंटरमीडिएट क्या बनता है इसमें, एडिशन रिएक्शन ही होता है। और ये आपको पता होना चाहिए कि ये जो एडिशन होता है ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होता है। ये वाला जो एडिशन है वो क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक नहीं होता है, क्या होता है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो याद रखना है आपको। तो पहला वाला देखो, by nucleophilic addition reaction Markovnikov rule के अकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं। यहां पर क्या आएगा, ओ एच, ठीक है। अब देखो है क्या, एक ये ऑप्शन बन रहा है, एक ऑप्शन बन रहा है। अब उसके बाद देखो ये इनॉल हो गया, तो इसका टॉटोमेराइजेशन करा दो। टॉटोमेराइजेशन कराओगे तो C H three C double bond O C H three ketone बन गया। अब ऐसे वाला कहां पे, ए पार्ट हो गया। Yes, next, most suitable reagent for the following conversion. अब देखो एल्कीन पर ये कौन सा एडिशन दिख रहा है, सिन एडिशन।
तो एक तो बर्च रिडक्शन करते हैं जो sodium in liquid ammonia. Sodium in liquid ammonia क्या देता है? एंटी देता है। और H two P D, B S O four, quinoline, ये सब क्या देते हैं? सिन एडिशन। ये वाला क्या देता है? सिन एडिशन। ये तो अभी बताया आपको कि इनॉल के साथ कीटोन दे देगा, ठीक है। तो हमें एल्कीन, एल्काइन से एल्कीन बनाना है सिन एडिशन के साथ, तो कौन सा होगा? H two P D C quinoline. Yes, आपने पढ़ा होगा रोजेनमुंड रिडक्शन ना, ये हो गया बर्च रिडक्शन और ये क्या है? Rosenmund reduction. Okay, next, an alkene on ozonolysis give methanal. Methanal, methanal का मतलब हमें ये तो चाहिए ही चाहिए as a one of the product, मतलब डबल बॉन्डेड कार्बन किनारे हमें एक चाहिए। अब देखो इसमें तो मिल रहा है किनारे, बाकी कहीं में है ही नहीं, मिथेनल कभी आएगा ही नहीं। तो आंसर सीधे कौन सा हो गया? फर्स्ट। यस, ब्रेक कर लोगे यहां से, डबल बॉन्ड ओ, यहां भी डबल बॉन्ड ओ लगा दोगे, आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, the major product form by dehydrohalogenation two bromopentene is pent two ene. ठीक है, टू ब्रोमोपेंटीन, पेंटीन पर टू ब्रोमो, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन, यहां से भी जा सकता है, यहां से भी जा सकता है। डीहाइड्रोहेलोजिनेशन, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन का मतलब क्या हुआ? हैलोजन भी निकालना है और हाइड्रोजन भी निकालना है बीटा पोजीशन से। तो एच बी आर इधर से भी निकल सकता है, इधर से भी निकल सकता है। अगर आपने दो प्रोडक्ट पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है वन टू थ्री फोर, और ये भी पॉसिबल है। अब कह रहा है कि major product pent two ene है, सही बात है, one two three pent two ene, क्योंकि इसके पास अल्फा हाइड्रोजन कितना होगा? फाइव अल्फा हाइड्रोजन, स्टेबल बना रहा है। और इसके पास अल्फा हाइड्रोजन कितना होगा? टू होगा, थोड़ा कम स्टेबल है। तो ये वाला क्या आ जाएगा हमारा? मेजर, मेजर प्रोडक्ट। अब देखो दो तरह का रूल होता है, हॉफमान रूल और साइटजेफ रूल। तो हॉफमान रूल क्या होता है? लेस सब्सटीट्यूटेड एल्कीन, और साइटजेफ रूल क्या देता है? साइटजेफ रूल के अकॉर्डिंग वो एल्कीन बनता है जो मोर सब्सटीट्यूटेड होता है। तो मोर सब्सटीट्यूटेड ये वाला है कि नहीं है? तो ये जो एल्कीन बना है मेजर, वो किसके थ्रू बना है? साइटजेफ रूल के। हकल्स रूल और हकल्स रूल क्या होता है? वो तो आप एरोमेटिसिटी में होता है, एरोमेटिक कंपाउंड को डिटेक्ट करने मतलब पहचानने के लिए। और हंड्स रूल जो था वो तो आप जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन की फीलिंग बताता है कि अगर एक सबशेल में एक से अधिक ऑर्बिटल है तो पहले एक एक इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे with same spin, then pair up with opposite spin. तो खैर ये दोनों तो ऑर्गेनिक, इसका तो कोई मतलब ही नहीं है, यहां से ये बात बन गई हमारी। नेक्स्ट देखते हैं, compound X on reaction with O3 followed by, again ये क्या हो जाएगा, रिडक्टिव ओजोनोलिसिस। अब एक तो हमें फॉर्मल्डिहाइड चाहिए एक कार्बन का, और two methyl propanal, propanal, two methyl propanal ये बनना चाहिए। तो अभी हमने बताया था कि जब आपको एल्कीन बनाना हो, ऐसे किस एल्कीन से बना है, तो जो दो कंपाउंड बनाया उसका डबल बॉन्ड, वो डबल बॉन्ड वो सामने लाओ और लाके जोड़ दो उसी को। तो देखो भाई ये हो गया, फिर से बना लेते हैं। तो कुल मिला के इसको लाकर यहाँ पे जोड़ना है, तो क्या हो जाएगा, C C H three C H three H, ये सी हो गया, एच डबल बॉन्ड, इसको लाके इसके सामने जोड़, ये सी एच टू, ये बनेगा। आप ब्रेक करके देख लीजिए, यही बनेगा। तो इसका नंबरिंग कर लेते हैं, one two three four, three methyl but one ene, three methyl but one ene आ जाएगा आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। चल भाई नेक्स्ट देखते हैं। What product are formed when the following compound, देखो B F E B R three और बी आर टू का रिएक्शन कराया आपने, F E B R three, तो ये क्या है, लुईस एसिड है और ये हो गया लुईस बेस। तो जनरेट क्या कर रहा है, ये इलेक्ट्रोफाइल जनरेट कर रहा है, बी आर पॉजिटिव। अब हमें इस पर रिएक्शन कराना है, मतलब अब रिएक्शन कौन सा होगा, ई ए एस आर। अब देखो बी आर क्या होता है, ये बल्कि है, तो वहां पे अटैक करेगा। अब जैसे देखो इनका क्या है, प्लस एच इफेक्ट है, प्लस एच इफेक्ट, तो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होंगे। अब ऑर्थो देखो इसका ऑर्थो इधर है, इधर पैरा हो गया, यहां पे लग सकता है, यहां पे लग सकता है, यहां पे लग सकता है, बट दिक्कत यह है कि यहां पर क्या है, स्टेरिक हिंड्रेंस, स्टेरिक हिंड्रेंस भी है। तो मेजरली कहां पे लगेगा, इस पॉइंट या इस पॉइंट पर। अब ऐसा चेक कर लो आप, ये आ गया थर्ड आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, तो ऑक्सीडेशन ऑफ बेंजीन, ये तो एनसीईआरटी में भी है, वी टू ओ फाइव पर एयर के प्रेजेंस में जब बेंजीन का रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनता है, मैलेइक एनहाइड्राइड। थोड़ा याद रखना पड़ेगा आपको इसको, मैलेइक एनहाइड्राइड। नेक्स्ट, अब देखो इसमें consider the nitration of benzene. Nitration of benzene में H two S O four जब ब्रेक होता है तो क्या देता है, H positive plus H S O four negative. अब आप देखो ये H plus H N O three, H N O three, ये H plus और यहां से फिर N O two positive electrophile generate करता है। तो एच टू एस ओ फोर यहां किसकी तरह काम कर रहा है, एच टू एस ओ फोर किसकी तरह काम कर रहा है, एसिड की तरह काम कर रहा है, और ये ब्रॉन्स्टेड एसिड कह सकते हैं, ब्रॉन्स्टेड एसिड। और ये ले रहा है तो ये किसकी तरह काम कर रहा है, ब्रॉन्स्टेड बेस। ठीक है, अब इसमें क्या बोला है, the large amount of K H S O four. अगर के एच एस ओ फोर इसमें लार्ज अमाउंट में डाल दें तो ये क्या देगा, K positive plus H S O four negative. और इसके साथ ये क्या बना रहा है, common ion, common ion, common ion बनाएगा तो रिएक्शन क्या करेगा, reaction goes to backward direction. और बैकवर्ड डायरेक्शन अगर जाने लगा तो प्रोटोनेशन जल्दी नहीं होगा इसका, तो इलेक्ट्रोफाइल नहीं बनेगा, तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, स्लो हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं। Which of the following can be used as a halide for component for Friedel Craft reaction? Friedel Craft reaction के लिए क्या लेते हैं, ठीक है, एल्किल हैलाइड और क्या लेते हैं, एसिल हैलाइड भी लेते हैं, एसिल हैलाइड। फ्रीडल क्राफ्ट ही बोला है ना बस, फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन तो बोला नहीं है। अब हमें देखना है कि या तो एल्किल हैलाइड हो या एसिल हैलाइड हो। ब्रोमोबेंजीन क्या है, एरिल हैलाइड है। क्लोरोइथेन, क्लोरोएथीन लिखा हुआ है, सॉरी, हाँ तो क्लोरोएथीन तो विनाइल हैलाइड हो गया, क्लोरोबेंजीन एरिल हैलाइड हो गया, आइसोप्रोपिल क्लोराइड ये एल्किल हैलाइड है, आइसोप्रोपिल क्लोराइड ये क्या हो गया, एल्किल हैलाइड। आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड। बाकी विनाइल है या एराइल है, विनाइल और एराइल आप जानते हो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन पार्टिसिपेट नहीं करते। Which of the following is suitable for synthesis of chlorobenzene? अब फिनॉल का NaNO2 के साथ कोई रिएक्शन ही नहीं होगा। HCl इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन देता नहीं है इसके साथ, बेंजीन के साथ। इसके साथ अगर आप हीट भी कर दोगे तो ये एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा। ये देखते हैं, सुटेबल बोला है ना, सुटेबल बेंजीन एनहाइड्रस, ये देख लेते हैं। बेंजीन, अब देख C L C L F E C L three, तो ये क्या बना दिया, कार्बोकेटायन, हाँ कार्बोकेटायन कह रहा हूं, इलेक्ट्रोफाइल बना दिया। और इलेक्ट्रोफाइल के साथ क्या होता है, ई ए एस आर हो जाएगा। तो ई ए एस आर ये क्लोरो सुटेबल यही है हमारा, बाकी सब में सुटेबल नहीं। नेक्स्ट, तो दोस्तों ये सारा हाइड्रोकार्बन का जो GURUNEETi हम लोगों ने जो थर्ड डिस्कस किया है उसमें हाइड्रोकार्बन में इतने सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। क्वेश्चन को करते समय या पढ़ रहे हैं आप तो ऑप्शन सारे देखिए और उसमें ये भी ध्यान रखिए कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, किस लेवल तक पूछे गए हैं, किस टाइप क्वेश्चन पूछे गए हैं, उस हिसाब से आप अपनी तैयारी या अपनी प्रैक्टिस जो करते हैं उसी हिसाब से आप करें, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट GURUNEETi में। Thank you very much.